हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं संध्या, स्वागत है आपका Shail ki Rasoi में। आज हम बनाने वाले हैं फ्रेंड्स बहुत ही शानदार रेसिपी, बहुत easy recipe है, आपको काफ़ी पसंद आएगी। और अगर आज की रेसिपी पसंद आए फ्रेंड्स तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा और जो फ्रेंड्स चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी मत जाइएगा। तो पहले मैं पूरी तैयारी कर लेती हूँ, फिर आपको दिखाऊंगी कि मैंने क्या-क्या तैयारी की है और मैं क्या चीज़ बनाने वाली हूँ। तो कोई भी रेसिपी जैसे बनाना होता है तो वीडियो के लिए तो इसी तरह से पहले पूरी तैयारी करनी होती है। तो पहले तो मैं इस तरह से क्लिप नहीं जोड़ती थी स्टार्टिंग का, लेकिन अभी मैं स्टार्टिंग का भी जोड़ देती हूँ ताकि आप देख पाएँ कि किस तरह से मतलब मेरी तैयारी होती है हर वीडियो के लिए। तो अभी मैंने धनिया पत्ती निकाला फ्रिज से, तो धनिया पत्ती को मैंने डब्बे में रखा हुआ है, ये प्लास्टिक का डब्बा है। तो डब्बे में जैसे आप रखेंगे ना धनिया पत्ती को, जैसे मार्केट से धनिया पत्ती लाएं तो उसे पानी सहित ना रखिएगा, थोड़ा सा उसे पंखे के नीचे थोड़ा सा ड्राई होने के लिए रख दीजिएगा ताकि उसमें जो मॉइस्चर रहे वो सूख जाए। उसके बाद आप डब्बे में रखिए तो लंबे समय तक ये ख़राब नहीं होती, आठ से दस दिन तक धनिया पत्ती एकदम फ्रेश रहती है। और अगर आप पॉलीथीन में डाल के रख देंगे ना तो धनिया पत्ती जो है एकदम गल सी जाती है, ख़राब हो जाती है। और हरी मिर्च को भी आप इस तरह से डब्बे में रखें, मगर उसका डंठल निकाल के रखिएगा। मिर्च ख़राब होती है सिर्फ डंठल से, अगर डंठल सहित हरी मिर्च को रखेंगे ना तो हरी मिर्च जल्दी ख़राब हो जाती है, और डंठल निकाल के अगर आप रखेंगे ना तो लंबे समय तक मतलब चलती है वो। तो आज हम बना रहे हैं फ्रेंड्स सब्जी बनाने वाले हैं। आज की हमारी रेसिपी सब्जी की है। तो इस सब्जी को आप अपने घर में अक्सर बनाते होंगे, जो मैं बनाने वाली हूँ। अभी मैं आपको बताऊंगी कि किस की सब्जी मैं बनाने वाली हूँ। तो आप अपने घर में अक्सर बनाते होंगे, लेकिन अगर आप इस तरीके से एक बार बनाएंगे ना तो आप अपने पुराने तरीके तो बिल्कुल छोड़ देंगे, गारंटी है। क्योंकि इस तरह से बनी हुई सब्जी सबको काफ़ी पसंद आएगी, बहुत टेस्टी बनती है, एकदम होटल स्टाइल में आपकी सब्जी जो है वो बनकर तैयार हो जाएगी। तो लगभग मेरी सारी तैयारी मतलब हो गई है। मैं सब चीज़ों को एक जगह पहले इकट्ठा कर लेती हूँ। इसके बाद चलिए मैं आपको दिखाती हूँ कि किसकी सब्ज़ी मैं आज बनाने वाली हूँ फ्रेंड्स। तो ये देखिए, आप देखिए मेरे हाथों में क्या है। तो ये है सोयाबीन बड़ी और ये है दस रुपये, दस रुपये की, दस रुपये का पैकेट है। बड़ा पैकेट भी आता है, खुला भी आता है। ये, ये दस रुपये का पैकेट है। तो ये सोयाबीन बड़ी है। आप सोच रहे होंगे कि सोयाबीन बड़ी बनाना कौन सा मतलब कठिन काम है, लेकिन आप इस तरह से एक बार सोयाबीन की सब्ज़ी बनाइएगा, इतना मज़ा आएगा आपको खाने में कि मैं आपको क्या बताऊं। तो मैंने ये एक पैकेट लिया है, अगर आपको ज़्यादा बनाना होगा तो आप दो पैकेट ले सकते हैं। तो एक पैकेट मैंने सोयाबीन बड़ी ली है और चार पाँच मैंने आलू लिए हैं। तो आपको जितना बनाना होगा ना तो आप आलू और सोयाबीन बड़ी की मात्रा घटा बढ़ा सकते हैं। तो एक पैकेट में कुछ ज़्यादा नहीं रहती सोयाबीन बड़ी, फिर भी आप चार पाँच लोगों को आराम से खिला सकते हैं आलू मिक्स करके। तो पैकेट को मैं खोल लेती हूँ और खोलने के बाद हमें क्या करना है कि सोयाबीन बड़ी को पानी में डाल के हमें उबाल लेना है, मतलब ताकि ये अच्छे से फूल जाए। तो गर्म पानी जैसे हो जाए उसमें इसे आप डाल दें और थोड़ा सा इसे पाँच मिनट गर्म पानी में अच्छे से इसे डूबे रहन दें। पाँच से सात मिनट में आराम से ये फूल जाती है। तो मैं गैस ऑन करके पानी चढ़ा देती हूँ एक बर्तन में और उसमें सोयाबीन बड़ी डाल देती हूँ ताकि ये एकदम अच्छे से फूल जाए। उसके बाद इसे हमें पानी से निकाल लेना है। तो ये तो सोयाबीन बड़ी आप मतलब अक्सर सभी फ्रेंड्स बनाते होंगे घर में, लेकिन एक बार आप इस तरह से बनाइएगा, ज़रूर बनाइएगा और पसंद आए तो मुझे ज़रूर बताइएगा और पसंद ना आए तो भी बताइएगा ताकि मुझे पता चल सके कि आपको इस तरह की सब्ज़ी पसंद आई या नहीं। तो इधर मैंने गैस ऑन करके एक छोटी कढ़ाई में पानी चढ़ा दिया और पानी जैसे गर्म होगा तो सोयाबीन बड़ी इसमें हम डाल देंगे ताकि ये अच्छे से मतलब उबल जाए। आलू को भी मैंने छील लिया है और छील के मैंने काट लिया है। तो आपको क्या करना है कि आलू को छील के काट के अच्छे से धो लेना है। टमाटर मैं कट कर रही हूँ तो इसमें कम से कम दो टमाटर बड़े साइज़ के हम ले लेंगे। तो सब तैयारी जब हो जाएगी तो मैं पूरी चीज़ों को आपको एक बार दिखा दूँगी कि इसमें क्या-क्या लगने वाला है। बहुत इजी सब्जी है लेकिन बहुत अच्छी लगती है। इस तरह से अगर सब्जी बनाएंगे तो आपको दाल की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप बिना दाल के भी आराम से खा सकते हैं चावल के साथ। तो हमारा ये जो सोयाबीन बड़ी है ये भी अब उबल चुका है, लेकिन मैंने अभी गैस को बंद नहीं किया है। ये देखिए आपको पास से दिखा रही हूँ। तो जैसे ये उबलेंगे ना तो एकदम ये साइज़ में बड़े-बड़े हो जाते हैं, फूले फूले से, आपको तुरंत पता चल जाएगा। अगर आप कभी नहीं बनाए होंगे इसलिए मैं आ, मतलब जो फ्रेंड्स नहीं बनाए होंगे तो इसलिए मैं बता रही हूँ। तो ये देखिए आलू को छील के काट के धो लिया है मैंने। इधर प्याज लिया है, दो प्याज लिया है मैंने, लहसुन लिया है और टमाटर को काट के मैंने डायरेक्ट जार में ही डाल दिया है, ये देखिए। और इसमें डाल देंगे लहसुन। तो टमाटर और लहसुन का हमें क्या करना है, इसे हमें पेस्ट बना लेना है। तो पेस्ट बना के जब हम सब्जी में ऐड करेंगे ना तो सब्जी एकदम अच्छी मतलब बहुत लाजवाब बनेगी। इधर धनिया पत्ती को मैंने पानी में डाल दिया है, उसे भी पानी से निकाल के और बारीक बारीक हम धनिया पत्ती को कट कर लेंगे। तो धनिया पत्ती एक ऐसी चीज़ है फ्रेंड्स, जिस चीज़ में भी आप डालो तो उसका जायका बढ़ जाता है। तो ये देखिए मैंने पीस लिया टमाटर और लहसुन को, तो इसको चटनी जैसे हमें पीस लेना है। अब इसे रख देंगे साइड में और इसके बाद क्या करेंगे, सोयाबीन बड़ी को भी हम निकाल लेंगे और निकाल के उसे हम नॉर्मल पानी में डाल के और अच्छे से हाथ से दबा के उसे हम धो लेंगे। और इधर मैं क्या कर रही हूँ, धनिया पत्ती को भी अच्छे से धो के उसे भी बारीक बारीक कट कर लेती हूँ। तो सोयाबीन बड़ी को ना जैसे आप एक बार तो पानी में, गर्म पानी में डालिएगा और उसके बाद एक बार नॉर्मल पानी में डाल के अच्छे से धोइएगा। जब आप धोएंगे ना तो उसे एकदम गाज जैसा निकलेगा, तो इसलिए हमें उसे निचोड़ के अच्छे से धो लेना है। बिल्कुल भी उसमें गाज वगैरह नहीं रहना चाहिए। अगर आपको दो बार और धोना पड़े तो आप एक दो बार और धो लीजिएगा।
तो धनिया पत्ती को भी मैं कट कर लेती हूँ। तब तक क्या होगा कि हमारा सोयाबीन बड़ी भी अच्छे से ठंडा हो जाएगा। ये सब्ज़ी बहुत झटपट तरीके से बनकर मतलब तैयार हो जाती है। आप गर्मा गर्म रोटी पराठे के साथ खाइए या गर्मा गर्म चावल के साथ खाइए, इतनी अच्छी लगती है ना कि मैं आपको क्या ही बताऊँ। आप बनाएंगे ना तो आपको खुद पता चल जाएगा। आप सोचेंगे कि मतलब हम पहले क्यों नहीं इस तरह से बनाए। मतलब तो इधर में जितनी बर्तनें भी गन मतलब गंदे होते हैं मैं सा-, साइड में धोती जाती हूँ ताकि इकट्ठा ना हो जाए। जैसे वीडियो बनाने से क्या होता है कि बर्तन सारे गंदे हो जाते हैं तो फिर इकट्ठे हो जाते हैं, इसलिए मैं साइड में धोती जाती हूँ। तो सोयाबीन बड़ी को मैं पानी से ऐसे निकाल ले रही हूँ और निकालने के बाद इसे अच्छे से धो के और एकदम हमें हाथ से दबा के इसे निचोड़ लेना है ताकि इसमें पानी ना रहे। तो इसे अच्छे से निचोड़ लेंगे तभी हम इसे जैसे ग्राइंड करेंगे तो ये अच्छे से मतलब पीस के तैयार होगा। तो जैसे एकदम हमें इसे पीसना नहीं है, लेकिन आप जब इसे ग्राइंड करेंगे ना तो ये मतलब बहुत अच्छा दरदरा सा ये सोयाबीन बड़ी हो जाएगा। मैं आपको पीसने के बाद दिखाऊंगी कि किस तरह से ये मतलब पीसने के बाद में होता है। तो एकदम बिना पानी का ही हमें इसे पीसना है, एकदम पानी नहीं रहना चाहिए। तो ऐसे हाथ से मैं निचोड़ निचोड़ के निकाल ले रही हूँ। बस तैयारी में आपको जितना टाइम लगेगा, बाकी सब्ज़ी बनने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता फ्रेंड्स। चलिए फटाफट से सोयाबीन बड़ी को हम हाथ से निचोड़ के निकाल लेते हैं और उसके बाद इसे ग्राइंड कर लेते हैं और उसके बाद हम सब्ज़ी बनाना स्टार्ट करेंगे फटाफट से। अगर जिसको सोयाबीन बड़ी की सब्ज़ी अच्छी नहीं लगती है ना तो वो भी खाने लगेगा, आप देख लीजिएगा। अगर आप एक बार इस तरह से बनाएंगे ना तो पक्का है कि उसे भी सोयाबीन बड़ी पसंद आने लगेगी। सबसे सस्ती सब्ज़ी है सोयाबीन बड़ी। आप दस रुपये का एक पैकेट लीजिए और आराम से आपका एक टाइम का सब्जी हो जाएगा। मैंने सोया पुलाव का भी वीडियो बना के अपने चैनल पे डाला हुआ है, वो भी काफ़ी अच्छा लगता है। अगर आप नहीं बनाए हैं तो आप एक बार मतलब बना के देखिएगा, बहुत टेस्टी लगता है खाने में। उसके साथ तो आपको सब्जी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इतनी अच्छी लगती है। तो इधर मैंने सोयाबीन बड़ी को पूरा हाथों से निचोड़ लिया, पानी को मतलब निकाल लिया है। तो अब क्या करेंगे कि एक मिक्सी जार लेंगे, अलग से मिक्सी जार लेंगे और उसमें हम सोयाबीन बड़ी को डाल देंगे। तो ये देखिए सोयाबीन बड़ी अच्छे से फूल चुका है और पानी को मैंने निकाल लिया है। अब एक बड़ा जार लेंगे और इसमें डाल देंगे हम सोयाबीन बड़ी और इसे फटाफट से हम ग्राइंड कर लेते हैं। ग्राइंड करने के बाद मैं आपको दिखाऊंगी कि ये किस तरह का दिखेगा। आप सोच रहे होंगे कि पीसने के बाद ये गीला गीला सा हो जाएगा, तो बिल्कुल भी गीला गीला सा नहीं होगा क्योंकि इसमें पानी ही नहीं है। तो एकदम अच्छा मतलब सूखा सा इसका आपको मतलब क्या बताऊं, एकदम अच्छा सब बन के तैयार होगा। तो आपको दिखाती हूँ मैं। ये देखिए मैंने पीस लिया और पीसने के बाद में ये इस तरह का हो जाएगा। ये देखिए एकदम सूखा सूखा सा है, ऐसे दरदरा सा आपको दिखेगा।
तो ये भी हमारा मतलब बनकर तैयार हो गया। उधर हमने पेस्ट भी बना लिया। अब मैंने गैस ऑन करके कढ़ाई चढ़ा दी और कढ़ाई में दो बड़े चम्मच हम डालेंगे तेल और तेल को एकदम अच्छे से गर्म होने देंगे। इसके बाद इसमें हम डालेंगे आलू और आलू को अच्छा हम गोल्डन फ्राई करेंगे। तो ये देखिए आलू को मैंने डाल दिया। तो कढ़ाई जब एकदम अच्छे से गर्म हो जाए तभी आलू को डालिएगा, नहीं तो क्या होता है ना कि जैसे कढ़ाई अच्छे से गर्म नहीं हुआ, तेल अच्छे से गर्म नहीं हुआ और आप आलू डाल देंगे ना तो आलू चिपकने लगता है कढ़ाई में। तो इस बात का ध्यान रखिएगा, अच्छे से तेल एकदम गर्म हो जाए तब आलू को डालिएगा। अब आलू को हम फटाफट से क्या करेंगे, इसे हम फ्राई कर लेंगे अच्छा कलर आते तक। और जब आलू हमारा फ्राई हो जाएगा तो इसके बाद हमें जो हमने जो सोयाबीन बड़ी रखी है उस सोयाबीन बड़ी को भी हमें अच्छे से फ्राई करना है। तो फ्राई करके जब डालेंगे ना तब तो इसका टेस्ट आप देखिएगा सब्जी में एकदम दुगना हो जाएगा। तो आलू भी हमारा अच्छे से फ्राई हो गया, ये देखिए। तो आलू को मैं पूरा निकाल लेती हूँ और जो तेल बचा है ना इसी तेल में हम सोयाबीन बड़ी को डाल देंगे और उसे भी हम अच्छे से मतलब भून लेंगे। आप भूनेंगे सोयाबीन बड़ी को तो आपको खुद पता चल जाएगा, उसका कलर जो है अलग थोड़ा सा आपको दिखने लगेगा। तो आलू को साइड में रख देती हूँ। अब डाल देंगे सोयाबीन बड़ी को। तो एकदम ज़्यादा देरी सोयाबीन बड़ी को नहीं भूनना है हमें, पाँच मिनट, चार से पाँच मिनट इसे आप भूनिएगा मीडियम फ्लेम पे, लेकिन लगातार चलाते रहिएगा ताकि जले नहीं, क्योंकि ये पिसी हुई है, आप चलाना छोड़ देंगे तो ये या तो कढ़ाई में चिपकने लगेगी या जल जाएगी, तो आप लगातार इसे चलाते रहिएगा। तो चलिए मैंने पूरा डाल दिया। अब इसे हम फटाफट से इसको भी फ्राई कर लेते हैं और इसको भी फ्राई करने के बाद में उसके बाद हम इसकी ग्रेवी की तैयारी करेंगे। इसमें ज़्यादा कुछ सामान भी नहीं लगता, एकदम इजी मसाले जो हम मतलब बेसिक मसाले जो डेली यूज में करते हैं, बिल्कुल बस उसी मसाले से ये सब्ज़ी बनकर तैयार होगी। आपको अलग से कुछ भी लाने की ज़रूरत नहीं है। तो ऐसे लगातार चलाते रहिएगा ताकि ये चिपके ना कढ़ाई में। तो मैं लगातार चलाते हुए इसे भी फ्राई कर लेती हूँ और फ्राई करके इसे भी एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसी कढ़ाई में हम सब्जी बना लेंगे। तो ये देखिए आप देख रहे होंगे इसका कलर भी हल्का सा ब्राउन दिख रहा होगा, तो ये भी फ्राई हो गया। और इसी कढ़ाई को मैंने फिर से साफ़ करके ले लिया। इससे क्या होगा कि एक ही कढ़ाई में आपकी मतलब जो सारे प्रोसेस हैं एक ही कढ़ाई में हो जाएंगे, आपको अलग से मतलब गंदा करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, नहीं तो तीन चार बर्तन फिर गंदा हो जाएंगे। तो इसमें डाल देंगे जीरा। तो यहाँ मैं सिर्फ जीरा डाल रही हूँ। अगर जैसे आपको खड़े मसाले भी ऐड करने हैं ना तो आप इसमें एक बड़ी इलायची, एक दालचीनी का टुकड़ा डाल दीजिएगा। लेकिन मैं यहाँ एकदम इजी बना रही हूँ क्योंकि गरम मसाले हम फिर ऐड करेंगे बाद में, और अभी भी गरम मसाले ऐड कर देंगे तो कई बार होता है बहुत मसाले मसाले हो जाते हैं। अब डाल देंगे प्याज। जैसे जीरा भुनेगा ना तो प्याज डाल देंगे और प्याज को हम अच्छे से भून लेंगे। तो प्याज पूरा डाल दिया, तो दो प्याज तो लीजिएगा ही इसमें, और बारीक काट लीजिएगा, लंबे कारे मत काटिएगा। अब लगातार चलाते हुए क्या करेंगे कि प्याज को भून लेंगे। तो मैंने यहाँ तेल और डाला फ्रेंड्स, मैं बताना भूल गई। जैसे हम फ्राई करेंगे ना आलू और सोयाबीन बड़ी को, तो उसके बाद तो तेल पूरा लग जाता है जो हमने दो चम्मच डाला था। उसके बाद मैंने फिर से चार चम्मच तेल डाला, तो चार चम्मच तेल आपको फिर से डालना होगा।
और प्याज को लगातार चलाते हुए हम भून लेंगे। इसके बाद इसमें हम डाल देंगे टमाटर वाला पेस्ट। तो टमाटर वाला पेस्ट पूरा डाल देते हैं। थोड़ा सा पानी डाल देती हूँ जार में और उसे भी इसी में मैं डाल देती हूँ। और इसके बाद इसमें हम डाल देंगे मसाले। तो मसाले मैं आपको बताती जाऊँगी, आप देख लीजिएगा कि मैं क्या-क्या चीज़ डालने वाली हूँ। तो टमाटर का पेस्ट डाल दिया। तो इससे क्या होता है कि मसाले जलने के मतलब जलने का डर नहीं होता। और आपकी ये soyabeen ki sabji मैं आपको बता नहीं सकती, जब बनेगी ना तो आप देखिएगा, आप खाते रह जाएंगे, आपको लगेगा मैं अकेले ही पूरा खा जाऊँ, ये इतनी अच्छी बनती है। तो अब क्या करना है, मसाले डाल देना है। तो सबसे पहले हम डालेंगे आधी चम्मच हल्दी पाउडर। ये देखिए चम्मच एकदम छोटी है, आप देख रहे होंगे। तो आधी चम्मच डालेंगे हल्दी पाउडर, दो चम्मच इसमें डाल देंगे धनिया पाउडर। अगर बड़ी चम्मच है तो एक चम्मच धनिया पाउडर डालिएगा, छोटी चम्मच है तो मैं दो चम्मच डाल रही हूँ। दो चम्मच धनिया पाउडर डाला। मैं एक एक जगह रखती जा रही हूँ ताकि आप देख पाएँ कि मैं क्या-क्या डाल रही हूँ। लाल मिर्च पाउडर डाला, तो मिर्च आप अपने स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा कर लीजिएगा, आपको जैसा मतलब लगे, तीखा पसंद हो तो थोड़ा ज़्यादा कर लीजिएगा। गरम मसाला डाला, लाल मिर्च मैंने एक चम्मच ही डाला है। कश्मीरी लाल मिर्च डाला, इससे कलर बहुत गजब का आ जाता है सब्जी में। अब सबको डाल के और एकदम अच्छे से हमें भून लेना है। तो मसाले को हमें एकदम अच्छे से भूनना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। अब लगातार चलाते हुए हम मसाले को खूब अच्छे से भून लेंगे जब तक कि मसाले का जो कलर है एकदम डार्क ना हो जाए, तेल अलग मतलब मसाले से आपको दिखने ल, मतलब दिखने ना लगे, तब तक आपको भूनना है। नमक डाल देंगे, तो नमक मैं दो चम्मच डाल रही हूँ छोटी चम्मच से। तो स्टार्टिंग में आप नमक अंदाज से डालिएगा, भले कम हो जाए तो आप बाद में ऐड कर लीजिएगा, मतलब ज़्यादा ना हो। आप देख रहे होंगे मसाले का कलर कितना अच्छा दिख रहा है। तो ऐसे प्रेस कर कर के हम मसाले को खूब अच्छे से भून लेंगे और जैसे ही मसाले का कलर डार्क होगा तो आप समझ जाइए कि मसाला हमारा भून कर तैयार हो चुका है। और मसाला हमारा जैसे ही भून जाएगा तो इसमें हम डाल देंगे आलू और सोयाबीन बड़ी, और उन सबको भी डाल के मसाले के साथ में हमें एकदम अच्छे से भून लेना है। तो आप देख रहे होंगे मसाले से तेल अलग दिख रहा है और मसाले का कलर जो है एकदम डार्क हो गया है। तो अब इसमें चलिए फटाफट से हम डाल देंगे आलू। आलू डाल देती हूँ और सोयाबीन बड़ी डाल देंगे और सबको डाल के अच्छे से मिक्स करते हुए हम इसे भी भून लेंगे। तो ज़्यादा हमें नहीं भूनना है क्योंकि आलू और सोयाबीन बड़ी को हमने भूना है, तो ज़्यादा हमें भूनने की ज़रूरत नहीं है। और इसके बाद इसमें हम डालेंगे पानी। तो अब मैंने सोयाबीन बड़ी डाल दिया और इसे भी मिक्स करके अच्छे से ऐसे भून लेते हैं। तो दो से चार मिनट इसे भूनेंगे, इससे ज़्यादा इसे हमें भूनने की ज़रूरत नहीं है। मतलब बस मसाले में मिक्स ये हो जाए उतना तक हमें इसे चलाते रहना है। और इसमें फटाफट से डाल देंगे हम कम से कम तीन गिलास पानी, ताकि आलू जो है अच्छे से हमारा पक जाए। तो पानी डाल देती हूँ और इसे कवर कर देंगे। कवर करके इसे हम अच्छे से पकने देंगे। और लास्ट में इसमें हम डालेंगे धनिया की पत्ती। और ये हमारा सोयाबीन बड़ी का सब्जी एकदम अलग अंदाज में बनकर तैयार हो रहा है फ्रेंड। तो पानी थोड़ा सा और डाल देती हूँ और इसे कवर कर देते हैं। कवर करके इसे हम पकने देते हैं। जब पक जाए तब मैं आपको दिखाती हूँ कि किस तरह की हमारी सोयाबीन की बड़ी जो है सब्जी जो है वो बनकर तैयार हुई है। ऊपर से थोड़ा सा धनिया पत्ती डाल दे रही हूँ। थोड़ा सा धनिया पत्ती बचा के रखेंगे आखिरी में गार्निश करने के लिए और इसे हम अच्छे से पकने देंगे। तो आलू को आप चेक कर लीजिएगा किसी चम्मच से दबा के कि आलू पका है कि नहीं। ऐसे भी आलू फ्राई करते समय आधा पक चुका होता है तो ज़्यादा पकने में टाइम नहीं लगता। और ये देखिए आप सब्जी का कलर देख रहे होंगे, आलू भी एकदम अच्छे से पक गया है। तो ग्रेवी आप इतना ही रखें क्योंकि ठंडा होने के बाद ग्रेवी जो है और गाढ़ी हो जाती है, तो ज़्यादा इसे मतलब गाढ़ा करने की ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स, बस इतना ही रखेंगे। और ये हमारी सोयाबीन की अलग तरह की सब्ज़ी एकदम बनकर तैयार हो गई है। इसमें ऊपर से बची हुई धनिया पत्ती है उसे भी हम थोड़ा सा और डाल देंगे। आप देखिए कितनी गाढ़ी गाढ़ी सी एकदम अच्छी दिख रही है और मैंने कितना इजी तरीके से आपको बताया है। तो आप एक बार ज़रूर बना कर देखिएगा मेरे कहने से। अगर पसंद ना आए तो फिर कभी मत बनाइएगा और पसंद आए तो फिर आप हमेशा खुद ही बनाएंगे। तो आपको पास से दिखा देती हूँ, ये देखिए। तो अब इससे ज़्यादा मैं इसे गाढ़ा नहीं करूँगी, बस इतना ही इसे रखना है। और धनिया पत्ती ऊपर से डाल देती हूँ। तो I hope आपको ज़रूर पसंद आएगा फ्रेंड्स। और अगर आज की रेसिपी पसंद आए तो मैंने स्टार्टिंग में भी बोला है, वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। और जो फ्रेंड्स चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ फ्रेंड्स सब्सक्राइब किए बिना तो आप बिल्कुल भी मत जाइएगा। तो ये देखिए मैं पास से दिखा रही हूँ। अब ये गर्मा गर्म सब्जी खाने के लिए बिल्कुल तैयार है। इसे आप रोटी पराठे के साथ खाइए या चावल के साथ खाइए। तो मैंने चावल बना रखा है इसके साथ में और मैंने दाल नहीं बनाई है, बस चावल और ये सब्जी मैंने बनाया हुआ है। तो ये देखिए मैं आपको चम्मच से ऐसे निकाल के दिखा रही हूँ। तो मैं अलग से सर्व करके नहीं दिखा रही हूँ फ्रेंड्स, डायरेक्ट आपको कढ़ाई से ही दिखा दे रही हूँ। तो आप समझ पा रहे होंगे कि किस तरह की ये बनकर तैयार हुई है। तो चलिए फिर मुलाकात होगी एक अच्छी सी शानदार रेसिपी के साथ एक नए वीडियो में।